ले बिल्बान वेल्कम टो यूटूब चैनल दसे चैसिंग आज की वीडियो हम बात करेंगे अपने लेस्न नमबर 18 का पार्ट सेकेंड जिसका टॉपिक है हीट बोड़क्षन हीट हमारा second function है मॉसल का तो इस सीरीज में हम आगे बढ़ रहे हैं अपने लेस्न 18 में सो आएए स्टार्ट करते है हमारी skeleton मंसल का जो second main function होता है होता है हीट प्रोडक्षन हमारी स्कैलेटन मॉसल है यह हमारे बॉडी में हमारे temperature को regulate करती है हमारी वारी स्केलेटर मसल हीट प्रिदूज23 था करती अब होता यसा है कि जब भी हमारा बॉड़ी का को, म१ा ट defense नीचे जाता है द्रॉफ उता है तो हमारी जो सकेलेटर मसल है जो उपर और से इस हङडि के धाचे के उपर है वह कर ताकि हमारी बॉडी अपना body core temperature maintain कर सके, हमारे body का ideal core temperature 37.7 degree Celsius होता है, इस temperature को हम normothermic temperature, normothermic state भी बोलते हैं, यह जो ideal body core temperature होता है, यह person to person vary करता है, क्योंकि जो physiological factor होते हैं, वो person to person vary करते हैं, for example, muscle mass हो गया, fat mass हो गया, आपका vessel metabolic rate हो गया, आपकी age हो गई, यह person to person vary करते हैं, इसलिए जो यह ideal core temperature है, यह person to person vary कर सकता है, लेकिन हमारी body इस तरह से design की गई है, कि जो हमारा यह body core temperature होता है, यह 36 degree Celsius से लेकर 39 degree Celsius के बीच में ही हमेशा रहना चाहिए, इसी इस range के बीच, इसी optimal range के बीच हमारे जो body के organs हैं, वो अच्छे से function कर पाते हैं, हमारे body के जो systems हैं, वो अच्छे से function कर पाते जब बहुत ज़्यादा ठंडी परती है, like winter season में, तो क्या होता है, हमारी body का core temperature होता है, वो drop down होता है, वो नीचे आने लगता है, लेकिन जब भी हमारी body का core temperature नीचे आता है, 36.6 degree Celsius के नीचे आता है, core body temperature जब drop down होता है, तो हमारी body alert mode में आ जाती है, हमारी body कुछ corrective measure लेती जाए, तो इस condition को achieve करने के लिए, इस optimal range को achieve करने के लिए, हमारी muscle यहाँ पे key role play करती है, और हमारे body के अंदर heat को produce करती है, हमारे temperature को regulate करती है, और हमारी muscle यह दो तरह से कर सकती है, जिसमें से पहला है involuntary mechanism और दूसरा है voluntary mechanism, इन दोनों mechanism के बारे में हम detail में समझेंगे अप इस पर आपका कोई control नहीं होता है, यहाँ पर हमारी body अपने core temperature को बढ़ाने के लिए, elevate करने के लिए, shivering करती है, shivering मतलब कापना, थर थराना, जैसे ठंडी में आप कापते हैं इसी को shivering बोलते है, आपने भी महसूस किया होगा, जब आपको बहुत सादा ठंडी लगती है वह drop-down हो जाता है, तो इस body core temperature को elevate करने के लिए, एक optimal range में लाने के लिए, हमारी body shivering reflexes को trigger करती है, जिसके कारण हमारी skeleton muscle है, वो shivering करने लगती है, कापने लगती है, थर थराने लगती है, यह पूरी तरह shake करने लगती है, यह जो cup का पहाट है, यह जो shaking movement है, यह हमारी body के अदर energy release करते हैं, heat produce करते हैं, जिसके करण जो हमारे body के लिए, यह नॉर्मल range में आ जाता है, एक optimum healthy range में आ जाता है, बात करते हैं, voluntary mechanism की, voluntary mechanism की खास्यते हैं यह पूरी तरह से आपके control में होता है, यहाँ पर क्या होता है, जब भी आप कोई action perform करते हैं, या कोई exercise perform करते हैं, तो आपकी skeleton muscle है, वो contract होती है, और जब जब हमारी skeleton muscle contraction perform करती है, तो हमारी body के अंदर heat produce होती है, आपने भी यह महसूस किया होगा, आपको शरीर के अंदर अपने घरमाहट महसूस होती है, आपके हर तरीके के action में आपकी muscle contract करती है, और जब जब आपकी muscle contract करेगे, तो यह energy release करती है, या heat release करती है, जिसकारण जो हमारे body का temperature है, वो regulate होता है, हमारे body के अंदर heat produce होती है, इस तरह से यह दो mechanism को utilize करके, हमारी जो skeletal muscle है, हमारी body के अंदर heat produce करती है, हमारे body temperature को regulate करती है, I hope आपको सारी जानकारी आच्छी तरह से समझ में आ गई होगी होगी, आगर आपको अभी भी कोई doubt हो, तो मुझे comment करके ज़रूर बताएं, और वीडियो अच्छा रगा तो वीडियो पे like, comment ज़रूर करें, for watching, stay healthy, stay fit, bye, Jain.